हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूटूब चानल बिसाल इलेक्ट्रोनिक फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि आप घर बैठे 12V 8A की बैटरी चार्जर कैसे बना सकते हो ठीक है और उसका पूरा डेटा मैंने बताया हुआ है तो चलिए वीडिय अब कितने टर्न लगाने होंगे प्राइमरी वैंडिंग में 649 टर्न लगाने होंगे और वायर का साइज होगा 28 नंबर SWG वायर होगा 28 नंबर अगर आपके घर में 220 वोल्ट आ रहे है 230 वोल्ट आ रहे है यह फिर 240 वोल्ट उसके हिसाब से जो 649 टर्न है इसको 40 से आप 50 भी कर सकते हो लेकिन इससे कम मत करना ठीक है फ्रेंट्स अब कोर नंबर जो होगा 33 नंबर की कोर होगी और बोबिन साइज 2.5 इंच यानि 2.5 इंच की वोबिन साइज होगी ओके और बात करते हैं अब सेकेंट्री वेंडिंग की तो सेकेंट्री वेंडिंग के लिए आपको चाहिए होगे 14 वोल्ट जैसे कि हम बैटी चार्जर बनाते हैं तो 2 वोल्ट ड्रॉप होता है अगर आप 12 वोल्ट एक्ज साइज मैं आपको बता दूं कॉपर वायर 17 नंबर की इस डावलू ची वायर होगी ठीक है तो बहुत ही असानी से आप घर पे बना सकते हो और यह देखिए जो मैंने डाटर यहां पे दिया हुआ है आप इसका स्क्रीन शॉट भी ले सकते हो ठीके फ्रेंट्स और बहुत ही से यह बन जाएगा 33 नंबर की आपको कोर चाहिए बोबिन साइज होनी चाहिए ठाई इंच की और आपका 12 वोल्ट का 12 वोल्ट आठ एंपिर का चार्जर बन के तयार हो जाएगा ठीके फ्रेंट्स तो वीडियो अच्छा लग हो तो प्लीज लाइक करना और मेरे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर कोई भी कोस्चिन हो फ्रेंट्स तो आप मुझे कमेंट पर पूछ सकते हो मैं आपके कोस्चिन का जरूर जवाब दूँगा ठीके फ्रेंट्स और यह जो मैंने स्क्रीन पर लगा रखा है यह मैंने डेटा निकाल बड़ा हुआ है तो बेहीं चक आप इसको यूज कर सकते हो जीतना भी मैंने बताया हुआ है यह बैटी चार्जर के लिए सबसे परफेक्ट है और 17 नंबर की जो वायर एफ्रेंट्स यह आठेंपर के लिए सबसे बेस्ट है ठीक है फ्रेंट्स तो वीडियो अच्छो लग थे थे टेंक यू